जयंती विशेष 14 अप्रैल डॉक्टर अंबेडकर की जयंती, जन्मदिन। क्या वाकई 14 अप्रैल को ही डॉक्टर अंबेडकर का जन्म हुआ था? यदि नहीं तो 14 तारीख किसने तय की? क्या डॉक्टर अंबेडकर का जन्म खराब नक्षत्र में हुआ था? क्या ज्योतिष ने भविष्यवाणी की थी कि उनके जन्म के साथ ही उनकी मां की मृत्यु हो जाएगी? क्या उनके इस वजह से उनके भाई बहन अंबेडकर से बचपन में नफरत करते थे? उनका लालन पालन किसने किया? आइए इन्हीं बातों की पड़ताल करता हूं। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, Ratan Lal बोल रहा हूं। काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और जयंती विशेष में पेश है यह स्पेशल एपिसोड। इन सब बातों को जानने के लिए सीधे आपको लिए चलता हूं 28 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को। वहां शाम तकरीबन साढ़े छह बजे, छह बजे नए गांव के पुरंदेर स्टेडियम में तकरीबन पच्चीस हजार लोगों की सभा हुई थी और सभा का जो मकसद था डॉक्टर अंबेडकर की जयंती की हीरक जयंती मनाना, 60 वर्ष की जयंती मनाना। इस सभा की अध्यक्षता श्री आर डी भंडारे ने की थी और इस सभा में भी आप देखें डॉक्टर अंबेडकर के जन्म से संबंधित सभा है, लेकिन इसमें भी वो भवन निर्माण के लिए फंड जुटा रहे थे, अपने भवन के लिए नहीं, समाज के लिए, सार्वजनिक भवन के लिए। भवन निर्माण, निर्माण कोष संग्रह का ब्यौरा देते हुए श्री एस ए उपशाम ने बताया कि डॉक्टर अंबेडकर ने 14 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को ही 60 वर्ष पूरे कर लिए थे और समारोह उन्नीस सौ बावन में ही हो जाना चाहिए था, लेकिन वे उस तारीख को समारोह नहीं कर सके, इसलिए वे इस दिन समारोह मना रहे हैं। भवन निर्माण में कितने फंड आए थे, सब आए थे, उनका पूरा ब्यौरा है। इसके बाद अध्यक्ष ने कहा, श्री, श्री भंडारे ने कहा कि डॉक्टर अंबेडकर व्यास, मनु, अब्राहम लिंकन और यहां तक कि कार्ल मार्क्स से भी बड़े विद्वान हैं। उन्होंने कहा कि भारत में ऐसा कोई नेता नहीं है जिसकी तुलना डॉक्टर अंबेडकर से की जा सके।
वास्तविक उदाहरण देते हैं कि वास्तविक विभाजन से दस दस वर्ष पहले ही विभाजन के परिणामों की भविष्यवाणी डॉक्टर अंबेडकर ने कर दी थी। दलितों के उत्थान के लिए उन्होंने अपना पूरा जीवन न्यौछावर कर दिया। इसके बाद एक लाख अठारह हजार रुपए का थैला उन्होंने भवन निर्माण के लिए उन्होंने डोनेट किया। इसके बाद डॉक्टर अंबेडकर का भाषण हुआ। डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि उनको दी गई धनराशि का इस्तेमाल हॉल बनवाने के लिए ही किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस उद्देश्य के लिए जमीन खरीदी जा चुके है, जा, जा चुकी है और उन पर, उस जमीन पर जो लोग रह रहे हैं उनसे जमीन खाली कराया जा रहा है। उन्होंने यह भी दावा किया कि यह मान लेना कि वो शुरू से अत्यंत मेधावी छात्र रहे हैं गलत होगा। वे अपने समुदाय के अन्य बच्चों की तरह सा-, साधारण ही थे। आगे उन्होंने बताया कि उनके पिता ने उनके जन्मदिन का रिकॉर्ड सुरक्षित रखना जरूरी नहीं समझा था और उनके जन्म की ठीक-ठीक तिथि ज्ञात नहीं है। वह 60 से ज्यादा या 60 से कम हो सकती है। उन्होंने बताया कि यह सत्य है कि उनका जन्म आधी रात में 12 बजे हुआ था और उनके जन्म के समय ही मां को असहनीय प्रसूति पीड़ा हुई थी। और उन्होंने आगे कहा कि उनका जन्म खराब नक्षत्र में हुआ था और जैसा कि ज्योतिष ने बताया था उनकी मां शीघ्र ही परलोक सिधार जाएगी। इस कारण उनके भाई बहन उनसे नफरत करते थे। उनका लालन पालन उनकी चाची ने किया था। उन्होंने आगे कहा कि बचपन के अपने दिनों में उन्होंने महाभारत, भगवत गीता जैसी धार्मिक पुस्तकों का, पुस्तकों का अध्ययन किया था, लेकिन जब उन्हें गौतम बुद्ध के बारे में पुस्तक मिली तो इसका उनके मानस पटल पर गहरा प्रभाव पड़ा और उसी समय से वे बुद्ध के अनुयायी बन गए। उन्होंने कहा कि हिंदुओं को भी अपने भले के लिए बौद्ध धर्म अपनाना चाहिए। आगे कहा कि वह गौतम बुद्ध, कबीर और फूले के भक्त तथा अनुयायी हैं और उन्हें, उन्हीं के बताए रास्तों पर वो चलते हैं। उन्हें कोई बुरी लत, लत नहीं थी, लेकिन उन्हें पढ़ने का शौक था।
उन्होंने कहा कि जीवन में उन्नति करने के लिए प्रत्येक व्यक्ति के लिए विद्या महत्वपूर्ण है। श्रोताओं से आग्रह किया कि वे इस बात को समझें कि अपनी आय का कुछ हिस्सा अपने समुदाय के लिए योगदान करना है और अपने फेडरेशन के लिए पूरे मनयोग से काम करना है, क्योंकि अभी वे लक्ष्य से दूर हैं। वे अब लक्ष्य पाने की डगर पर हैं और उन्हें, उन्होंने अगर जरा सी सुस्ती दिखाई तो वे गिर जाएँगे। उन्होंने श्रोताओं से अपील की कि वे नेतृत्व पाने के लिए न लड़ें और कहा कि हमेशा समाज की सेवा करना चाहते थे और जीवन पर्यंत सरकारी सेवा जीवन पर्यंत सेवा करते रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि जीवन पर्यंत उन्होंने सरकारी सेवा नहीं की, उससे अलग रहे। यदि कोई सरकारी पद लिया होता तो अब वे पेंशनधारी हो गए होते, लेकिन उन्होंने सात आठ वर्ष से अधिक मार्गदर्शन लोगों का नहीं कर पाएँगे यह बात कही कि चौवन में कह रहे थे कि सात आठ वर्ष से ज्यादा हम मार्गदर्शन नहीं कर पाएँगे। ठीक दो वर्ष बाद उनका निर्वाण हो गया। उनके रहते ही उन लोगों उन लोगों को आकर अपना स्थान ग्रहण करना पड़ेगा, मतलब लीडरशिप लेना पड़ेगा। सभा लगभग साढ़े पौने पौने नौ बजे समाप्त हो गया। लगभग 300 संगठनों और व्यक्तियों ने डॉक्टर अंबेडकर और उनकी पत्नी का माल्यार्पण किया। तो देखिए, डॉक्टर अंबेडकर की अगर जन्मतिथि ठीक ठीक ज्ञात नहीं है तो कोई नई बात नहीं है। हम लोगों ने बचपन में भी देखा है कि बहुत सारे लोग गांव में जो पढ़े लिखे लोग नहीं होते थे, वो जन्मतिथि कोई रिकॉर्ड रखता नहीं था, तो जन्म डेट ऑफ बर्थ कैसे पड़ता था कि जब वो बच्चा स्कूल में जाता था तो मास्टर जी पूछते थे इसका जन्मदिन क्या है, तो वो जन्मदिन नहीं बता पाते थे, इशारा करते थे। जो प्राकृतिक घटनाएँ होती थी कि जिस साल बहुत बाढ़ आया था या जिस साल जो है भूकंप आया था, जिस साल जो है बहुत तेज बारिश हुई थी, ये समय का मानक था। और उस हिसाब से मास्टर जी अपने अनुमान से तारीख लिख देते थे। इसलिए keep watching and sharing AmbedkarNama. दोस्तों, AmbedkarNama सिर्फ यूट्यूब चैनल नहीं है, एक मुहिम है। ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन है ना, प्रमाणिक सूचना, सरकारी ग्रंथों में लिखी हुई बात जो है, महाराष्ट्र सरकार ने या भारत सरकार ने जो किताब छापा है अंबेडकर के राइटिंग्स एंड स्पीचेस, उसके आधार पर यह AmbedkarNama तैयार होता है। इसलिए मैं पेज नंबर आपको दिए देता हूं।
ये अंग्रेजी अगर देखना चाहते थे वॉल्यूम 17 पार्ट थर्ड में देखिए, आखिरी पोर्शन में वो आपको मिलेगा। हिंदी देखना चाहते हैं तो वॉल्यूम 37 देखिए, चैप्टर नंबर 151, और इसका नाम है चैप्टर का मैं बुद्ध कबीर महात्मा फूले का भक्त भक्त हूं तथा ज्ञान आत्मसम्मान और चरित्र का पुजारी हूं। तो इसलिए यह प्रमाणिक ग्रंथ है, कोई कपोल कल्पना कथा कहानी नहीं है। और एक बात और, बार बार डॉक्टर अंबेडकर कह रहे थे मुझे ईश्वर मत बनाओ। जैसे एक इंसान का एवोल्यूशन होता है, अंबेडकर का एवोल्यूशन भी उसी तरह हुआ। और समय काल के संदर्भ में जब एक व्यक्ति को देखेंगे तब आप समझ पाएंगे। उनको पूजनीय देवता बना देंगे तो इसका मतलब आप अंबेडकरवादी नहीं, अंबेडकर के शत्रु हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, डॉक्टर अंबेडकर ने खुद कहा था। इसलिए एक इंसान के रूप में देखिए, तभी जाकर डॉक्टर अंबेडकर को समझ पाएंगे, तब जाकर आप सच्चे जो है आप अनुयायी बनेंगे। अंबेडकरवाद का मतलब सिर्फ सिर्फ बार बार अंबेडकर कह रहे हैं कि झंडा उठाना नहीं है, पढ़ना लिखना, वैज्ञानिक सोच डेवलप करना है। Keep watching and sharing AmbedkarNama. अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। शुक्रिया, जय हिंद।